Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं, जिसमें साइंस के अलग अलग टॉपिक्स को हम लोग यहाँ डिस्कस करते हैं। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे होता है biology, Thursday and Friday physics और सैटरडे को होता है केमिस्ट्री। तो ये दिन तो आपको अब पता ही चल चुके हैं कि साइंस के कौन से दिन कौन सा होता है। तो मंडे के दिन बायोलॉजी पढ़ेंगे। तो आज हम बायोलॉजी का एक और चैप्टर जो है स्टार्ट किया था हमने लास्ट सेशन में, plant kingdom, उसके बारे में आगे बात करेंगे। इसके अलावा सैटरडे को हमने क्या पढ़ा था, तो सैटरडे को मैंने आपको रदरफोर्ड का जो एक्सपेरिमेंट था एटॉमिक स्ट्रक्चर के ऊपर, उसके बारे में बात की थी। तो हर लेक्चर के बाद क्या होता है, हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं एमसीक्यू। तो इन एमसीक्यू के आंसर्स आपको देने होते हैं। जैसे आज भी हम पढ़ेंगे plant kingdom, तो this is the part two of plant kingdom. इसका पार्ट वन जो है ऑलरेडी कवर हो चुका है, जो है lecture number twenty one. Lecture number twenty one देखेंगे तो इसका पार्ट वन आपको समझ में आएगा। और आज हम पढ़ रहे हैं लेक्चर नंबर ट्वेंटी टू। अब इनकी, इन लेक्चर्स को हम कहाँ ढूंढें, तो आप प्लेलिस्ट सर्च करेंगे या प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको बायोलॉजी की अलग एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें मेरे पूरे ट्वेंटी टू लेक्चर्स आपको देखने मिल जाएंगे। तो उन लेक्चर्स पे जाएंगे आप, ऑलरेडी ट्वेंटी वन हो चुके हैं, अभी जो पढ़ रहे हैं आप ये ट्वेंटी सेकेंड लेक्चर है। इसके अलावा हमने लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया कि हमने रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट पढ़ा था। ये केमिस्ट्री वाला सेशन था, क्योंकि लास्ट जो सेशन हुआ था साइंस का वो हुआ था सैटरडे को। तो मैं आपको ऑलरेडी डेज भी बता चुका हूँ। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे हम पढ़ते हैं bio, biology. Thursday and Friday हमारा सेशन होता है फिजिक्स का, और केमिस्ट्री हम पढ़ते हैं सैटरडे। तो हर सेशन के बाद आपको मैंने बताया क्या होते हैं, एमसीक्यू होते हैं। जैसे आज का सेशन है उसके बाद भी एमसीक्यू होंगे जिसके आंसर्स आपको करने होंगे, तो उसके आंसर्स ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा कोई डाउट्स आते हैं तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं। इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ ऊपर दिए गए टेलीग्राम लिंक पर अपलोड हो जाती है, तो वहाँ से आप उस चीज़ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या डिस्कस करते हैं, तो हम सबसे पहले एमसीक्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं जो हमने लास्ट सेशन में आपको मैंने दिए थे। आप कई बच्चों के आंसर्स कमेंट सेक्शन में आए थे, बहुत सारे आंसर्स सही थे, कुछ आंसर्स में अगर चेंजेस होंगे तो उनको आप लोग कर लेंगे, जो मैं आज डिस्कस कराऊंगा। तो देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। The particles which were deflected backward in Rutherford experiments were hit upon by. Rutherford प्रयोग में जिन कणों को पीछे की ओर विक्षेपित किया गया था उन पर किसके द्वारा प्रहार किया गया था। तो हमने रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट पढ़ा था। अब रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट में ये था कि उन्होंने गोल्ड फॉइल ली थी, गोल्ड फॉइल पे अल्फा पार्टिकल्स की बम्बार्डिंग कराई थी, कुछ पार्टिकल सीधे निकल गए थे, कुछ एंगल से डिफ्लेक्ट हो गए थे और कुछ वापस आ गए थे, और वो जहां से वापस आए थे उसी चीज को रदरफोर्ड ने क्या नाम दिया, न्यूक्लियस दिया। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया है कि जो पार्टिकल्स हैं which were deflected by backward in the Rutherford experiment were hit upon by, वो किसके द्वारा प्रहार, जो प्रहार हुआ वो कहां पर हुआ और कहां से वो वापस आए, तो वो न्यूक्लियस पे टकराने के बाद वापस आए थे, नाभिक पे आए थे। तो correct answer is the nucleus, या हिंदी में नाभिक कहेंगे। दूसरा क्वेश्चन क्या था कि according to Rutherford atomic model the whole atom is, Rutherford परमाणु मॉडल के अनुसार संपूर्ण परमाणु कौन सा है। तो देखा जाए तो सबसे पहला जो मॉडल आया था वो किसका आया था, जॉन डेल्टन का आया था। सबसे पहली बात मॉडल में जॉन डेल्टन ने करी, फिर जे जे थॉम्सन ने करी, और जे जे थॉम्सन के ही स्टूडेंट कौन है, रदरफोर्ड है, रदरफोर्ड ने करी। तो जब जॉन डेल्टन की बात करते हैं तो डे-, डेल्टन साहब का क्या कहना था, तो इनका कहना था कि भाई एटम से तो छोटी कोई चीज़ होती ही नहीं है, तो एटम के अंदर कैसा देखा जाएगा। लेकिन जे जे थॉम्सन ने बताया कि भाई जो एटम होता है उसके अंदर मोस्टली पार्ट पॉजिटिव होता है और उसको जो है बैलेंस करने के लिए बीच बीच में क्या होता है, तो आपके इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं, और ये कैसा होता है, न्यूट्रल होता है। तो न्यूट्रल किसका कहना था, जे जे थॉम्सन का कहना था। लेकिन जब रदरफोर्ड ने बताया तो रदरफोर्ड ने बताया कि भाई बीच में एक पार्टिकल है जो पूरा पॉजिटिवली चार्ज है, जिसको न्यूक्लियस कहते हैं, और बाकी जो एटम में स्पेस है वो कैसा है, वो खाली है, और बा-, इसके अराउंड क्या रिवॉल्व कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं। मतलब बाहर जो घूम रहे हैं वो क्या है, इलेक्ट्रॉन है। तो इनके हिसाब से जो एटम है वो कैसा है, वो आपका पॉजिटिवली चार्ज्ड है, क्योंकि उसके अंदर जो न्यूक्लियस है उसके अंदर पॉजिटिव जो है पार्टिकल्स बढ़े हुए हैं। क्योंकि जब आपने अल्फा पार्टिकल्स को भेजा तो अल्फा पार्टिकल्स भी पॉजिटिव थे, और यहाँ पर जो न्यूक्लियस था जिससे वो टकराकर वापस आ रहे थे वो भी पॉजिटिव था। तो पॉजिटिव और पॉजिटिव हमेशा क्या करेंगे, विकर्षण करेंगे। तो ये क्यों हो, हो रहा है, क्योंकि दोनों ही पॉजिटिव हैं। तो रदरफोर्ड के हिसाब से आप इसको पॉजिटिव बोलेंगे। न्यूट्रल अगर बोलना है तो किसके हिसाब से हम बोलेंगे, जे जे थॉम्सन का मॉडल। तो यहाँ पर ये सकारात्मक या फिर आपको इसी को लिख सकते हैं घनात्मक, जो घनात्मक आवेश इसको लिख सकते हैं। तो इसका आंसर यह होगा, तटस्थ या न्यूट्रल जो होता है वो जे जे थॉम्सन के मॉडल में होता है। आपका डेल्टन के मॉडल में तो कोई था ही नहीं, क्योंकि डेल्टन के हिसाब से सबसे छोटा इनडिविजिबल पार्टिकल है क्या आपका एटम, परमाणु तो तोड़ा ही नहीं जा सकता है। तो सबकी अलग-अलग थ्योरीज हैं, तो आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए फिर आंसर करिए। अगला क्वेश्चन है कि Rutherford in his atomic model could not explain the behaviour of which of the following. Rutherford अपने परमाणु मॉडल में निम्नलिखित में से किसका व्यवहार की व्याख्या नहीं कर सके। तो देखा जाए तो इन्होंने जो पूरा फोकस किया वो न्यूक्लियस पे किया, और न्यूक्लियस में क्या होता है, न्यूट्रॉन होता है और प्रोटॉन होता है।
कोई भी न्यूक्लियस इन दो चीजों से मिलकर बना होता है, और इसके बाहर इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं, लेकिन कितने इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं, कैसे इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहे हैं, इसके बारे में कोई चीज नहीं बता पाए। तो भाई न्यूट्रॉन के बारे में तो पता चल ही गया, प्रोटॉन के बारे में भी पता चल गया, न्यूट्रिनो के बारे में भी पता चल गया, लेकिन जो सबसे बेसिक चीज थी इलेक्ट्रॉन्स के बारे में, जो इनका लिमिटेशन पढ़ाया था मैंने कि भाई इसकी क्या जो है, अ, कमियां थी इस रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट की, तो वो था कि इलेक्ट्रॉन्स का बिहेवियर ये समझा नहीं पाए थे, तो इसकी व्याख्या नहीं कर पाए थे। तो the correct answer is the electron. Next question है, in the Rutherford atomic model the alpha particles were stroked on. जो रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल था उसमें अल्फा कणों को कहां पर जो है प्रक्षेपित किया गया था, कहां प्रहार करवाया गया था? तो मैंने शुरू में ही बताया इन्होंने क्या लिया था, एक गोल्ड फॉइल ली थी। तो यहां पर सोना का इस्तेमाल किया गया था, गोल्ड फॉइल को लिया था और उसके ऊपर बम्बार्डिंग कराई थी और अपना एक्सपेरिमेंट किया था। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, according to the structure of atom the electron should fall in. परमाणु की संरचना के अनुसार इलेक्ट्रॉन को गिरना चाहिए। जो रदरफोर्ड का एक्सपेरिमेंट था उस पर बात यही की गई थी कि अगर इलेक्ट्रॉन इसके बाहर घूमता रहता है तो इसको घूमने में भी तो कोई ना कोई एनर्जी चाहिए होगी, क्योंकि इसके बीच में तो क्या है, पॉजिटिव है, और ये नेगेटिव जो पॉजिटिव होता होगा इस नेगेटिव को खींचता होगा, तो इसको जो है इसके पास ये नहीं आ रहा है और ये घूमता रह रहा है, तो इसमें कुछ ना कुछ इसकी एनर्जी, ऊर्जा भी लग रही होगी, ये भी मैंने पढ़ाया था आपको। और जब ये पूरी ऊर्जा खत्म कर देता होगा तो फिर ये कहाँ गिर जाता होगा, न्यूक्लियस की तरफ गिर जाता होगा, ऐसा सबने बोला। तो ये जो है इसका जो स्ट्रक्चर था और इसके ऊपर जो एक तरीके से लिमिटेशंस पर क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे, तो वही क्वेश्चन इसमें रखा गया है कि परमाणु की संरचना के अनुसार इलेक्ट्रॉन को कहाँ गिरना चाहिए, तो नाभिक में गिरना चाहिए। इसका आंसर कौन नहीं दे पा रहा था, तो इसका आंसर रदरफोर्ड साहब नहीं दे पाए थे, तो वही उनकी लिमिटेशंस थी। बाद में नील बोर ने इन चीज़ों को चेंज किया, तो आगे जब नील बोर का मॉडल पढ़ाऊंगा मैं तो उनमें चीज़ें क्लैरिटी आ जाएगी आपको। तो शुरू करेंगे आज हमारा सेशन। ये तो लास्ट सेशन के जो है क्वेश्चंस हमने यहाँ डिस्कस कर लिए। आज हमें क्या पढ़ना है, तो हमें plant kingdom पढ़ना है, और plant kingdom के कुछ बेसिक चीज़ें मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बता दी थी, वहीं से मैं शुरू करता हूँ। जिसने भी पुराना लेक्चर नहीं देखा तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर उसको ब्रीफ में बताता हुआ, फिर आज हमें जो thallophyta, pteridophyta, bryophyta, angiosperm, gymnosperms, monocot, dicots, इन सारी चीजों पर अच्छे से क्लैरिटी करेंगे। तो शुरू करेंगे हमारा सेशन जो कि किसके बारे में है, plant kingdom के बारे में। तो plant kingdom जिसको पादप जगत कहा जाता है, ये क्या है, तो ये एक ऐसी चीज है जो कि कैसी है, मल्टी सेलुलर है, बहुकोशिकीय है। दूसरा, इसके पास क्या होती है, कोशिका भित्ति भी पाई जाती है इसमें, मतलब इनके पास होता है सेल वॉल। और ये क्या कर सकते हैं, फोटो सिंथेसिस कर सकते हैं, मतलब प्रकाश संश्लेषण ये कर सकते हैं। तो ये जो होते हैं ये कैसे होते हैं ये भी हमने डिस्कस किया था। ऑटोट्रॉप्स होते हैं, स्वपोषी होते हैं, अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। तो इतनी बात हमने प्लांट किंगडम्स में ये ये आपको ऑलरेडी पता है कि भाई प्लांट्स ऐसे होते हैं जो कि कैसे होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं। यूकैरियोटिक का मतलब जिनका नाभिक पूरी तरह से विकसित होता है, तो इनका न्यूक्लियस वेल डेवलप होता है। कैसे होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं, कोशिका भित्ति पाई जाती है, कोशिका भित्ति काय की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है। इसके अलावा ये फोटोसिंथेसिस अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं क्योंकि इनमें एक चीज पाई जाती है जिसको कहा जाता है क्लोरोफिल। एक हरे रंग का पिगमेंट पाया जाता है इनमें, जिनके कारण ये हरे भी दिखते हैं और इसके कारण ये प्रकाश संश्लेषण कर पाते हैं। और आपका CO2 और H2O को मिलाकर कैटलिस्ट के तौर पर सन और क्लोरोफिल का इस्तेमाल करते हैं और C six H twelve O six plus O two plus H two O इन सारी चीज़ों को बना लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो प्रकाश संश्लेषण होता है ये प्लांट्स में होता है, इसलिए ये क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं, अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। तो ये थोड़ा सा डिस्कस किया था हमने, इसमें डेफिनेशन यही बताई थी मैंने कि भाई जो plant kingdom प्लांटे है वो इंक्लूड करता है plants on the earth and they are multicellular eukaryotic and consist of a rigid structure, cell membrane जो होता है उसके ऊपर सेल वॉल होता है। ये सारी चीजें मैंने डिस्कस कर दी और साथ में फोटोसिंथेसिस भी करते हैं। हिंदी में पादप जगत में पृथ्वी के सभी पौधे शामिल हैं, वे बहुकोशिकीय यूकैरियोट्स हैं और एक कठोर संरचना से युक्त होते हैं जो कोशिका झिल्ली को घेरे रखते हैं, जिसको कोशिका भित्ति कहते हैं। इसमें क्लोरोफिल नामक एक हरे रंग का वर्णक भी होता है, पिगमेंट भी होता है और ये क्या कर सकते हैं, प्रकाश संश्लेषण भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे बताई थी और आज भी बताई है। तो ये जो है बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स या डेफिनेशन आपको पता चल गई। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि क्या होते हैं इनमें कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, मतलब इनकी महत्वपूर्ण जो आपका पादप जगत के अंदर क्या विशेषताएं होती हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो the plant kingdom has following characteristic, they are non motile, वे गतिहीन है, एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते। हमारे जैसे हमारा मन कर रहा है आज हम यहाँ हैं, करीब हम हमारा मन किया हम कहीं घूमने चले गए, तो प्लांट्स का मन होगा भी तो वे घूमने नहीं जा सकते क्योंकि वो क्या है, नॉन मोटाइल है। सेकेंड अगर हम बात करें, दे यूजुअली रिप्रोड्यूस सेक्सुअली, उनके अंदर जो यौन प्रजनन होता है या फिर जिसको बोलते हैं लैंगिक प्रजनन, जिसको सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहा जाता है, अलैंगिक नहीं होता है, बहुत ही कम प्लांट्स में होता है। इसके अलावा वे पोषण की स्वपोषी विधि का पालन करते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं, ये भी डिस्कस कर लिया। इसके अलावा plant kingdom has following characteristic feature, ये कैसे है, मल्टी सेलुलर है, ये भी बात हो गई। सेल वॉल होता है, वैक्यूल्स, ये सारे सेल्स में पढ़ा चुका हूं मैं। तो अल्टीमेटली बस एक छोटा सा आपके लिए प्लांट्स के लिए रिवीजन है, लेकिन हमें मेन जो है इनके अंदर जो किंगडम्स के अंदर चीज़ें हैं उस पर फोकस करना है। तो ये भी पता चल गया फोटोसिंथेसिस पिगमेंट होता है क्लोरोफिल प्लास्टिड में, and they have different organelles for anchorage, reproduction, support and photosynthesis. बहुकोशिकीय यूकैरियोट्स हैं जिन्हें कोशिका भित्ति और रिक्तिकाएं होती हैं। इनमें प्लास्टिड्स में क्लोरोफिल नामक प्रकाश संश्लेषण वर्णक होते हैं। इनके पास भोजन बनाना, प्रजनन, समर्थन और प्रकाश संश्लेषण के लिए अलग-अलग अंग होते हैं। इनका जो है हम क्लासिफिकेशन कैसे करें, वर्गीकरण किस पे करें, तो ये ध्यान से देख लीजिए, मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था और आज का लेक्चर भी इन्हीं सारी चीज़ों पर बेस्ड रहेगा। तो सबसे पहले हम प्लांट्स को, एक प्लांट को दूसरे प्लांट से अलग कैसे माने, तो उसके लिए है सबसे पहला फीचर देखा जाए कि भाई प्लांट का बॉडी कैसी है, पादप का शरीर कैसा है, कोई पौधा कैसा है, whether the body has well differentiated structure और नॉट, मतलब उसमें सुविभेदित संरचना है या नहीं। मतलब मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि भाई इसके पास स्टेम है, इसके पास तना है, इसके पास रूट्स है, जड़ है, इसके पास लीव्स हैं, पत्तियां हैं, इसके पास फ्लावर्स हैं, फूल है, इसके ऊपर फल लगे हुए हैं, फ्रूट्स लगे हुए हैं। तो अगर देखा जाए तो ये क्या है, ये अलग-अलग चीज़ है। फल क्या तने जैसा दिखेगा, स्टेम जैसा दिखेगा, शूट जैसा दिखेगा, क्या लीव्स फ्लावर जैसी दिखेंगी? तो ऐसा नहीं होता है। हर एक एक चीज़ को आप देखकर बता सकते हैं कि प्लांट की ये जड़ है, ये तना है, ये पत्तियां हैं, ये फूल हैं, ये फल हैं। तो यहाँ पर हम जो प्लांट्स, कई ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर ये सारी चीज़ें अलग-अलग नहीं दिख सकती। तो हमने क्या बोला कि भाई शरीर क्या है, सुविभेदित संरचनाएं हैं या नहीं है, इसके आधार पर हम बांट सकते हैं। मतलब सीधी सीधी सी बात है कि भाई whether the body has well differentiated structure और नॉट, क्या ये सारी चीजें इसमें अलग-अलग पाई जाती हैं या नहीं पाई जाती, इसके आधार पर भी हम बांट सकते हैं। ये भी हमारा एक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन हो सकता है। दूसरा क्या हो सकता है, वस्कुलर सिस्टम। अब वस्कुलर सिस्टम का मतलब होता है संवहन प्रणाली। अब संवहन प्रणाली में क्या है कि भाई हमने किसी प्लांट को वाटर दिया, हमने किसी प्लांट के अंदर कोई मिनरल्स दिए, या उसके अंदर जो मिनरल्स हैं, या उसने फूड बनाया, तो उसको ट्रांसफ़र करने के लिए, उसका संवहन करने के लिए, चाहे जल की बात करें, चाहे खनिज की बात करें, चाहे जो उसके अंदर, अ, भोज्य पदार्थ हैं उनकी बात करें, इन सारी चीज़ों को ले जाने के लिए क्या ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है उसमें, उस ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को प्लांट्स में कहा जाता है वस्कुलर सिस्टम। जैसे हमारे घरों तक बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं तो ये ट्रांसपोर्ट की हेल्प से होती है। हमारे अलग-अलग ट्रांसपोर्ट काम कर रहे हैं और हमारे आसपास तक चीज़ें लाकर पहुंचा रहे हैं। आपके घर के आसपास कोई अगर किराना शॉप है तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, लेकिन क्या वो सारी चीज़ें वहाँ बनती हैं? नहीं बनती हैं, लेकिन by the help of transport वो सारी चीज़ें आपके यहाँ आ जाती हैं। वैसे ही प्लांट्स के अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग चीज़ें पाई जाती हैं, लेकिन उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए जो सिस्टम होता है वो उसको वस्कुलर सिस्टम कहा जाता है, संवहन प्रणाली। पदार्थों के परिवहन के लिए पौधे में संवहन प्रणाली है या नहीं, इसके आधार पर भी हम पौधे को बांट सकते हैं। Whether the plant has a vascular system for the transportation of substance or not. अब देखिए हम जो भी क्लासिफिकेशन कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारा क्लासिफिकेशन का मेन फोकस ये है कि देखा जाए तो सारे प्लांट्स तो प्लांट्स की कैटेगरी में आ गए, लेकिन इनमें भी अगर हमको अलग-अलग चीजें बांटनी है तो हमें कोई ना कोई तो बेस पर बांटना होगा। अब सारे, जैसे मैंने आपको उस दिन भी एग्जाम्पल दिया था कि भाई सारे ह्यूमंस हैं, सारे ह्यूमंस के अंदर क्या है, या तो ए ब्लड ग्रुप है या ए बी ब्लड ग्रुप है या ए बी ब्लड ग्रुप है या ओ ब्लड ग्रुप है, इन्हीं के पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं। इनके अलावा कोई इंसान में अलग खून थोड़ी मिलता है, सबके अंदर एंटीजन यही तरह के मिलेंगे। लेकिन अगर हम बात करें हमने क्या किया है, उनको और बांट दिया है कि भाई जो आपके ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले थे उन रेसेस को हम बोल देते हैं ऑस्ट्रेलॉइड्स, हम मंगोल वालों को कह देते हैं मंगोलॉइड्स, हम अफ्रीका वालों को नेग्रिटोस कह देते हैं। तो ये क्या है, ये हमने ह्यूमंस तो सब एक जैसे ही दिखते हैं, सबके पास वही ऑर्गन है, सबके पास सारे ऑर्गन्स वैसे ही हैं, सबके पास ब्लड भी उतना ही है, सबके पास जो है बोन्स भी उतनी है, सबके अंदर जो है क्रोमोसोम्स भी बराबर हैं, लेकिन हम किस बेसिस पर बांट कर, बांट रहे हैं इन सबको? इन रेसेस के बेसिस पर बांट रहे हैं, फिर रिलीजन के बेसिस पर बांट देते हैं, फिर रीजन के बेसिस पर बांट देते हैं, फिर लैंग्वेजेस के बेसिस पर बांट देते हैं। तो देखा जाए तो बोलते हैं कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो मैंड्रीन बोली जाती है, चाइनीज भाषा बोली जाती है, तो ये एक आधार होगा। लेकिन क्या चाइनीज बोलने वाला क्या वो इंसान नहीं है? वो भी इंसान है, वो भी ह्यूमन है। तो ऐसे ही प्लांट तो एक कैटेगरी है, लेकिन प्लांट्स को समझने के लिए हमने उसके अंदर भी अलग-अलग पार्ट्स कर दिए। कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनके अंदर वेल डिफरेंशिएटेड पार्ट्स हैं, मतलब उनके अंदर जो अंग हैं वो अलग-अलग बटे हुए हैं, उनकी जड़ें अलग दिखती हैं, उनका तना अलग दिखता है, उनकी पत्तियां अलग दिखती हैं। वैसे ही उसमें क्या है, वस्कुलर सिस्टम जो उनका संवहन करने की जो प्रणाली है वो जिसमें पाई जाए वो कुछ होंगे और कुछ नहीं भी होंगे, तो उसको भी हमने डिवाइड कर दिया है। थर्ड होता है सीड फॉर्मेशन। कई पौधे ऐसे होते हैं जो बीज का निर्माण कर पाते हैं, कई नहीं कर पाते हैं। तो हम ये तीन आधार पर बात करते हैं, whether the plants bear flowers और सीड्स और not, if does not then whether it is enclosed within fruits और नॉट। अब हम क्या चेक करते हैं कि पौधे में फूल और बीज लगते हैं, फूल आता है, बीज लगते हैं क्या या नहीं, और यदि होता है तो वो फलों के भीतर संलग्न होता है या नहीं। मतलब वो जो अगर उसके अंदर फल या फूल लग रहा है तो ये जो बीज होते हैं ये बीज फल के अंदर लगते हैं या उसके बाहर लगते हैं, उस आधार पर भी हम प्लांट्स को अलग-अलग टाइप्स में डिवाइड करते हैं। तो हमारे यहाँ पे तीन टाइप्स हो गए। सबसे पहले बॉडी, फिर वस्कुलर सिस्टम फिर सीड फॉर्मेशन। देखिए सबसे पहले पादप शरीर की बात कर रहे हैं, फिर संवहन प्रणाली की बात कर रहे हैं, और तीसरा हम बीज निर्माण की बात कर रहे हैं। ये तीन चीजें हैं इसमें, इसी पर हमारा पूरा फोकस है। तो देखते हैं कि भाई ये क्या चीजें होती हैं, इसके आधार पर हम पौधों को कैसे बांट सकते हैं। तो इसके आधार पर हमें कुछ चीजें मिली और हमने plant kingdom को कुछ इस तरीके से बांट दिया। कैसे बांटा तो देखिए इसको ध्यान से। हमने सबसे पहले एक क्लास बोली जिसको बोला गया क्रिप्टोगैमे क्लास। इसको हिंदी में कहा जाता है अपुष्पोभिद वर्ग। अपुष्पोभिद वर्ग। इसके अलावा एक बोला गया पुष्पोभिद वर्ग। तो ये जो पुष्पोभिद वर्ग है ये कहीं ना कहीं किसकी बात करता है, फ्लावर्स की और सीड्स की। फ्लावर्स और सीड्स की करता है। यहां पर भी सीड और फ्लावर्स की बात होती है, मतलब थर्ड टाइप। जो थर्ड टाइप था हमारा, भाई सीड फॉर्मेशन होता है या नहीं, तो हमने जो इसको बांटा है इसी कैटेगरी में बांट दिया। कुछ को ऐसा बांट दिया जिनका सीड बना ही नहीं सकते, तो उनको हमने क्या बोल दिया, उनको हमने बोल दिया क्रिप्टोगैमे क्लास, मतलब जिनमें क्या नहीं हो सकता, नो फ्लावर्स एंड सीड्स, और जिसमें सीड्स और फ्लावर्स होते हैं वो फेनेरोगैमे हो जाते हैं। मतलब हम यहां पर पहली कैटेगरी जो चालू कर रहे हैं वो आपका ये तीन बेसिस पर करा है हमने, लेकिन इसमें जो है सबसे पहली कैटेगरी हमने सीड फॉर्मेशन के बेसिस पर बांट दी। सीड फॉर्मेशन का कहना है अपुष्पोभिद। आ शब्द हिंदी में जहां आता है वो नेगेटिव वे में होता है कि जिसके अंदर पुष्प या बीज निर्माण नहीं होता है उनको हम कौन सी क्लास बोलेंगे, क्रिप्टोगैमे क्लास बोलेंगे, और जिनके अंदर होता है उनको फेनेरोगैमे बोलेंगे, पुष्पोभिद कहा जाता है। लेकिन शब्द आपको इंग्लिश वाला ही ज्यादा पूछा जाता है, हिंदी वाले बच्चों को भी, क्योंकि आप हिंदी और इंग्लिश में तो शब्दों को समझ जाते हैं, क्योंकि हिंदी में बहुत आसान शब्द लिखा है अपुष्पोभिद और यहाँ पर पुष्पोभिद, तो इससे कंफ्यूज मत होइए। बस आप इस पे क्रिप्टोगैमे मतलब नो फ्लावर्स एंड सीड्स, कोई पुष्प या उसके अंदर बीज निर्माण नहीं हो रहा है और इसमें बीज निर्माण हो रहा है। तो अब इसको देख लेते हैं कि इसको कितने भागों में बांटा है। तो इनको तीन भागों में बांटा है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा। इसके अलावा थैलोफाइटा को भी तीन भागों में बांट दिया, शैवाल, कवक और लाइकेन। इनको समझ लेंगे आज की क्लास में। इसके बाद बोला कि जिसके अंदर बीज निर्माण हो सकता है, तो बीज निर्माण भी दो तरीके से देखा गया, जिनके बीज कैसे हो, जिम्नोस्पर्म, नग्न बीज हो, मतलब जिनको हम आंखों से सीधे देख सकते हो। तो क्या किसी बीज को आंखों से नहीं देखा जा सकता है? देखा जा सकता है, लेकिन आप आम देखेंगे, आम का कभी फल देखा होगा आपने, तो आम का फल से आपको क्या उसका अंदर का बीज दिखता है? नहीं दिखता है, क्योंकि वो अंदर होता है। तो वो जो है उनको कहा जाता है एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म का मतलब होता है जिनके ऊपर एक आवर्त होता है। आवर्त मतलब जो ढके हुए बीज होते हैं, जिनके ऊपर फल उनको ढक कर रखता है। कुछ बीज ऐसे होते हैं जो आपको बाहर ही नजर आ जाते हैं, तो उनको कह दिया जाता है नग्न बीजी या जिम्नोस्पर्म। अब देखा जाता है कि भाई आवर्त बीजी है, तो आवर्त बीजी का मतलब कि उनके बीज ढके हुए हैं, लेकिन ढके होने के साथ साथ क्या वो एक बीज पत्री है, मतलब मोनोकॉट्स है या डाइकॉट्स है। जैसे आपने ग्राउंड नट खाया हुआ है, ग्राउंड नट मतलब आपने मूंगफली खाई हुई होगी, तो जो मूंगफली होती है, मूंगफली में दो दाने होते हैं, मतलब कभी भी एक दाना करेंगे तो वहां पे टूट कर दो निकल जाएगा, तो वो कैसी है, डाइकॉट है, द्विबीजपत्री है। लेकिन आप आम खाएंगे तो आम के अंदर से एक सिंगल पीस में जो है सीड निकलेगा, अलग-अलग नहीं निकलेगा, तो वो कैसा हो गया, मोनोकॉट हो गया। तो हमने प्लांट्स को बहुत अलग-अलग वे में डिवाइड कर दिया है। तो ये जो है सबसे पहला जो डिवीजन है वो किसके बेसिस पर है, सीड्स के बेसिस पर, बीज निर्माण के बेसिस पर। कुछ और भी तो चीजें बची हुई हैं, क्या क्या, तो वस्कुलर सिस्टम किसमें है, मतलब संवहन प्रणाली की बात कर लेते हैं कि भाई संवहन प्रणाली किसमें पाई जाती है, किसमें नहीं पाई जाती, किसमें वेल डिफरेंशिएटेड स्ट्रक्चर है, मतलब इनका जो शरीर है वो पूरी तरह से विभाजित है कि नहीं, बॉडी वेल डिफरेंशिएटेड है कि नहीं, उस पर भी तो हम डिवाइड करेंगे। तो उसके लिए हम एक और फ्लो चार्ट यूज करते हैं जो हमने लास्ट लेक्चर में भी यूज किया था, आज ध्यान से समझ लीजिए। सबसे पहले हमने लिया प्लांट, मतलब लिया पादप। अब पादप के बाद हम बोल रहे हैं do not have differentiated plant body. Do not have differentiated plant body का मतलब कि इन पौधों को देखकर इनके शरीर से आप ये अंदाजा नहीं लगा सकते कि ये इनकी जड़ है, ये इनका पुष्प है, ये इनकी पत्तियां हैं, ये इनका तना है, स्टेम है, शूट्स है, आपका रूट्स है, ये सारी चीजें जिसमें ना पता कर पाए उसको बोल दिया जाता है क्या, थैलोफाइटा। उसको क्या कहा जाएगा, थैलोफाइटा। थैलोफाइटा जो हम बोल रहे हैं एक ऐसा हो गया जिसका शरीर अलग-अलग देखने नहीं मिल सकता, मतलब इसके अंदर आप कहीं पर भी ना, इसके अंदर ना बीज बनता हुआ दिखेगा, ना पुष्प बनता हुआ दिखेगा, ना फूल बनेगा, ना इसमें फ्रूट्स बनेंगे। इसके अंदर जो जड़ें होंगी वो जड़ भी कैसी दिखेगी, तने जैसी, तना भी कैसा दिखेगा, पत्तियों जैसा। मतलब इनमें अलग-अलग चीजें आप नहीं बता सकते कि इसकी पत्ती है। इसका एग्जाम्पल अगर देखा जाए थैलोफाइटा का, तो आपने देखा होगा पानी के ऊपर एल्गे बन जाता है। एल्गे मतलब शैवाल, एक हरे रंग का जो है आपने देखा होगा बरसात के दिनों में या कई बार जहां पर लोटस खिलता है, लोटस जहां खिलता होगा वहां देखा होगा बहुत हरा हरा सा होता है, जिसको काई भी बोलते हैं या एल्गे भी बोलते हैं। तो आप किसी एल्गे को उठाकर आप बता सकते हैं कि इसमें इसका ये फ्लावर है, ये इसमें इसकी रूट्स हैं, ये इसके फ्लावर्स हैं या फ्रूट्स हैं या स्टेम है या लीव्स हैं। आप उस हरी चीज को केवल एक ही जैसा देखोगे। तो इसमें हम यही बोल सकते हैं जिसको हम अलग-अलग तरीके से नहीं बांट सकते उसको हमने क्या बोल दिया, थैलोफाइटा बोल दिया गया। अब बोला जा रहा है कि हमें कुछ पौधे मिल रहे हैं जिनके अंदर वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है, मतलब इनका शरीर अलग-अलग है। यहां पर आपको फल देखने मिल सकते हैं या फल इनमें तो नहीं आते हैं, तो इसकी जगह हम बोल सकते हैं क्या, तो इसकी जगह आप लिख सकते हैं कि इसके अंदर रूट्स हो सकती हैं, जड़ हो सकती है, आपकी लीव्स हो सकती है, पत्तियां हो सकती हैं, शूट हो सकता है, स्टेम हो सकता है, तना हो सकता है। ये सारी चीजें अलग-अलग जिसमें दिख जाएं तो वो भी एक कैटेगरी होगी। यही हो सकता है ना, या तो नहीं हो या तो हो, नहीं है तो थैलोफाइटा है तो फिर चेक किया जाएगा क्या उसके पास वस्कुलर सिस्टम है। तो अगर उसके पास वस्कुलर सिस्टम मतलब संवहन प्रणाली की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो अगर उसके पास संवहन प्रणाली नहीं है तो वो है ब्रायोफाइटा। वो कौन सी कैटेगरी हो गई, ब्रायोफाइटा, जिसके पास संवहन प्रणाली नहीं है, लेकिन क्या है उसके पास एक वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है, उसके अंदर अलग-अलग चीजें देखने मिल सकती हैं, उसके रूट्स अलग होंगे, उसकी लीव्स अलग होंगी, उनके जो शूट्स होंगे वो अलग होंगे, लेकिन उसके पास क्या नहीं होगा, वस्कुलर सिस्टम नहीं होगा, नो वस्कुलर सिस्टम होगा, तो उसको हम ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा कहा, कहा जाता है। लेकिन अगर उसके पास वस्कुलर टिश्यूज भी हैं, मतलब संवहन करने के लिए अलग-अलग ऊतक भी पाए जा रहे हैं, तो अगर उसके पास इस तरह की संवहन प्रणाली है, एक तो नहीं थी, नहीं थी तो ब्रायोफाइटा, अब अगर है तो फिर चेक किया जाएगा क्या वो बीज निर्माण कर सकता है। तो अगर वो बीज निर्माण नहीं कर सकता है तो उसको बोल देंगे टेरिडोफाइटा। और टेरिडोफाइटा जो होता है उसके पास क्या-क्या है, उसका अलग-अलग तरह का शरीर है, उसके अंदर संवहन प्रणाली है, लेकिन उसके अंदर बीज निर्माण नहीं हो सकता। बीज नहीं होगा तो फूल नहीं होगा, फल नहीं होगा। तो ये सारी चीजें इस तरह की होती हैं जो उस आपका बीज निर्माण नहीं करती। अब देखा जाए तो यहां पर बोला जा रहा है प्रोड्यूस सीड्स। अब जो सीड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं उनको कहा जाता है फेनोरोगेम। फेनोरोगेम का मतलब पुष्पोद्भिद जिनके अंदर पुष्प भी आ सकते हैं, बीज निर्माण भी हो सकता है। तो इसमें देखा जाता है कि जिनके जो बीज हैं आपको बाहर ही नजर आने लगे, बियर नेकेड सीड्स, जिनमें नग्न बीजी कहा जाता है जिनको, तो नग्न बीजी जो है उन्हीं को आप कहते हैं जिम्नोस्पर्म्स। जो अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको यहाँ पर इस वाले चीज में बताया था कि जिनको पुष्पोभित कहा गया, इसमें एक चीज हो गई नग्न बीजी और एक होती है आवर्त बीजी, जिनके अंदर बियर सीड्स इनसाइड फ्रूट्स, मतलब जिनके सीड्स जो होते हैं, बीज जो होते हैं, वो किसके अंदर पाए जाते हैं, फलों के अंदर पाए जाते हैं, तो उनको बोल देते हैं आप एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म को हिंदी में क्या कहा जाता है, आवर्त बीजी। अब जब किसी के फलों के अंदर क्या मिलने लगे, सीड्स मिलने लगे, तो फिर चेक किया जाता है कि उसके अंदर जो सीड्स हैं, जो बीज हैं, वो आपका द्विबीजपत्री है, मतलब उसके अंदर दो बीज दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है या सिंगल में होता है। एक बीजपत्री होता है तो उसको मोनोकॉट, दो हो जाए तो डाइकॉट। तो इन्हीं चीज़ों को आज हम समझ लेंगे। तो ये आपका सबसे पहला फ्लो चार्ट है। इस फ्लो चार्ट को आपने समझ लिया तो एक एक करके चीज़ें आपको समझने आएंगी। तो यहाँ पर हमने दो बातें करी थी, एक बात करी थी किसके लिए, क्रिप्टोगैम्स के लिए, और एक फेनेरोगैम्स के लिए। मतलब ऐसे जो कैसे हैं, आ पुष्पोभिद भी है और एक पुष्पोभिद है, मतलब जिनके अंदर सीड फॉर्मेशन होता है, बीज निर्माण होता है, जिनके अंदर बीज निर्माण नहीं होता। ये सा है पहली कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई। तो इसमें अगर हम बात करें तो क्या बोल सकते हैं हम, the plant kingdom has also been classified into two groups, cryptogams and phanerogams based on their seed formation ability. तो हम हिंदी में भी इसको बोल सकते हैं क्या, पादप साम्राज्य में भी उनकी बीज निर्माण क्षमता के आधार पर दो समूहों में बांटा गया है, क्रिप्टोगैम और एक फेनेरोगैम। तो क्रिप्टोगैम और फेनेरोगैम, इनको मैंने बोला कि हिंदी में भी ये शब्द ज्यादा चलते हैं, लेकिन इनका हिंदी शब्द भी मैंने आपको बताया हुआ है कि भाई इन्हीं को पुष्पोद्भिद भी कहा जाता है, आप पुष्पोभिद भी कहा जाता है, लेकिन आप ये वाला नाम ज्यादा याद रखेंगे, फेनेरोगैम और क्रिप्टोगैम। तो इस तरीके से दो चीजें बांटी गई हैं, किसके आधार पर, बीज निर्माण क्षमता के आधार पर। इसके बाद बात करें तो cryptogams are the plant that do not have well developed और conspicuous reproductive organs, they have hidden reproductive organs and don't produce seeds. क्या बोला जा रहा है, the thallophytes, the bryophytes and the pteridophytes are the cryptogams. Reproduction in all three groups occurs through spore formation. अब यहां पर जो है बात की जा रही है कि क्रिप्टोगैम्स क्या होते हैं, एक ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर वेल डिफरेंशिएटेड जो है बॉडी स्ट्रक्चर नहीं होता है, वेल डेवलप नहीं होते हैं, कॉन्पिशियस जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं वो इनमें छुपे हुए होते हैं। मतलब ये पौधे बढ़ेंगे तो, लेकिन इनका प्रजनन जो है वो आपको देखने नहीं मिल रहा है कि भाई इनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है जैसे स्टिग्मा होता है, आपका स्टाइल होता है, ये सारी चीजें इसमें अलग-अलग नहीं देखने मिलती हैं। And they have hidden reproductive organs and don't produce seeds. अब ये बीज निर्माण तो नहीं करेंगे। और इसमें कौन-कौन सी कैटेगरी आ जाएगी, थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स। ये है जो स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू होता है। इनके रिप्रोडक्शन को आगे जब मैं पढ़ाऊंगा तब स्पोर फॉर्मेशन, बडिंग, ये सारी चीजें भी हम देखेंगे। तो देखा जाए तो क्रिप्टोगैम ऐसे पौधे हैं जिनमें अच्छी तरह से विकसित या विशिष्ट प्रजनन अंग नहीं होते। इनके जो प्रजनन अंग है वो विशिष्ट नहीं होते, छुपे हुए होते हैं। उनके पास प्रजनन अंग छिपे होते हैं और बीज पैदा नहीं करते हैं। मतलब थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स क्रिप्टोगैम है। तीनों समूहों में प्रजनन बीजाणु निर्माण के माध्यम से होता है। तो इनके अंदर जो प्रजनन है वो स्पोर फॉर्मेशन से होता है, जो इसके अंदर बीज नहीं होते हैं। बीजाणु निर्माण का मतलब, स्पोर फॉर्मेशन का मतलब, जैसे कि आपने देखा होगा कभी कि किसी के अंदर से ऐसा, जैसे कोई फल रखा है, कोई पौधा रखा है, उसके अंदर से एक कोई चीज निकलने लगी, जैसे रखी हुई प्याज वगैरह आपने देखी होगी, उनमें से निकलने लगता है। तो स्पोर फॉर्मेशन कुछ इस तरीके का होता है कि भाई बडिंग टाइप की कुछ एक बड निकल कर आने लगी। तो इनके अंदर क्या नहीं है, तो ये डोंट प्रोड्यूस सीड्स, ये क्या नहीं करते, बीज पैदा नहीं करते। कौन कौन सी कैटेगरी हो गई, थैलोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स। इसके अलावा अगर हम बात करें, plants have conspicuous reproductive organs produce seeds called phanerogams. ऐसे जिनके पास रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, अलग से सीड्स का निर्माण करते हैं, जो बीजों का निर्माण कर पाते हैं, उनको फेनेरोगैम्स कहा जाता है। इसमें जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म्स आ जाते हैं। तो ऐसे पौधे जिनमें विशिष्ट प्रजनन अंग होते हैं और जो बीज पैदा करते हैं फेनेरोगैम कहलाते हैं। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म फेनेरोगैम समूह के हैं, जिनको नग्न बीजी या आवर्त बीजी भी कहा जाता है। तो देखा जाए तो इनके पास रिप्रोडक्टिव, देखो हर पौधा आगे प्रजनन कर रहा है, लेकिन एक में दिख रहा है, एक में छुपा हुआ है। तो जिसमें छुपा हुआ है वो है क्रिप्टोगैम, जिसमें दिख जा रहा है वो है फेनेरोगैम। अब इस आधार पर सबसे पहली चीज है थैलोफाइटा। अब थैलोफाइटा में आपको मैंने कुछ कैटेगरी बताई थी कि भाई थैलोफाइटा जो होता है इसके अंदर क्या-क्या मिलता है, तो इसके अंदर एल्गे मिलता है, इसके अंदर आपका फंगस मिलता है या फंगाई मिलता है, इसके अंदर लाइकेन मिलता है। इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर आगे इस पर बात करेंगे। मतलब इसी को हिंदी में क्या कहा जाता है, शैवाल कहा जाता है, इसको कवक कहा जाता है और इसको लाइकेन कहा जाता है। तो शैवाल, कवक, लाइकेन की बात करें तो थैलोफाइटा जो है इसके अंदर जो एल्गे होता है, जो मैंने बताया कि भाई पानी के ऊपर हरी सी चादर जो जम जाती है उसको कहा जाता है। फंगस वगैरह जो मशरूम वगैरह आपने देखी होगी, मशरूम कभी खाई होगी तो मशरूम पूरा एक जैसा होता है, उसमें कोई पत्तियां अलग नहीं है, कोई जड़ अलग नहीं है, सारी चीजें खा सकते हैं आप। और लाइकेन क्या होता है, तो लाइकेन जो है ये आपने लेबोरेटरीज में एक्सपेरिमेंट किया होगा। जब आपको एसिड और बेस पढ़ाया जाता था तो बचपन में सुना होगा एक लिटमस पेपर पूछा जाता था कि लिटमस पेपर ब्लू को रेड कर देता है, रेड को ब्लू कर देता है, तो एसिड बेस आप उससे पहचान लेते थे कि भाई कौन सी चीज़ अम्ल है, कौन सी चीज़ क्षार है। तो उसके लिए जो आप लिटमस पेपर का यूज़ करते हैं, वो लिटमस पेपर जो बनता है वो किससे बनता है, तो याद रखेंगे लाइकेन से बनता है। ये लाइकेन और क्या होता है, तो ये होता है पॉल्यूशन इंडिकेटर। ये एक पॉल्यूशन इंडिकेटर के तौर पे काम करता है, मतलब ये प्रदूषण के बारे में जानकारी देता है, तो प्रदूषण को इंडिकेट करने के लिए किया जाता है। और इसके अलावा एल्गे जो होते हैं और फंगाई, मतलब शैवाल और कवक के बीच में एक रिलेशन होता है जिसको कहा जाता है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का मतलब ये एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। सिम्बायोटिक मतलब दोनों का जिससे काम निकल रहा हो। तो क्या होता है, जो शैवाल होता है वो हरे रंग का होता है, तो ये अपना भोजन स्वयं बनाता है, तो ये भोजन बनाता है जिससे कवक अपना पोषण पूरा करता है। और जो फंगस होता है ये इसको शैवाल क्या दे देता है, फूड दे देता है, भोजन दे देता है, और ये इसको शेल्टर दे देता है। शेल्टर मतलब इसकी सुरक्षा करता है। तो ये जो है एक दूसरे पे निर्भर करते हैं, तो ये जो है सिम्बायोटिक है, एक दूसरे पर निर्भर करने वाला जो एक रिलेशनशिप है वो किसके बीच में है, तो ये मिलता है आपका एल्गे फंगाई के बीच में। तो it is a bridge, bridge है ये, मतलब एल्गे और फंगाई को जो जोड़ता है, उसके ब्रिज को जो जोड़ने का काम करता है वो कौन करता है, लाइकेन। तो lichen is a bridge between the algae and fungi. Lichen शैवाल और कवक के बीच की कड़ी है जो उनको जोड़ने का काम करता है। जैसे कि अगर हम वायरस की बात करें तो वायरस जो होता है ये भी एक कड़ी है जो किसको जोड़ देता है, लिविंग को और नॉन लिविंग को। अभी कोविड में हमें केवल क्या लोगों से ही खतरा था? नहीं, हमें तो ऐसी जगहों से भी खतरा था जहां लोग गुजर चुके हैं। तो नॉन लिविंग चीज से भी किसी को कोविड कोविड हो सकता था। मान लिया जाए किसी को कोविड था और उस कोविड का जो पर्सन है उसने कोई डोर छुआ हुआ है या कहीं पर उसने कोई भी ऐसी पब्लिक प्लेस को यूज किया हुआ है, दूसरा व्यक्ति भी जाएगा तो उसको भी हो जाएगा, क्योंकि वायरस क्या है, एक जीव को निर्जीव से जोड़ने का काम करता है। तो किसी निर्जीव पदार्थ पर भी वायरस कई दिनों तक रह रहा था, तो जिसके कारण वो भी एक कनेक्टिंग लिंक था। तो याद रखेंगे इसमें भी लाइकेन क्या होता है, कनेक्टिंग लिंक होता है किसके बीच में, आपका एल्गे और फंगाई के बीच में। अब देखा जाए तो इस पे देखिए, अब ये स्ट्रक्चर में मुझे बताइए, ये जो आपको ऊपर येलो सा दिख रहा है, इसमें कहीं इसके सीड्स अलग दिख रहे हैं, कि इसमें कहीं इसके बीज बनते हुए दिख रहे हैं, या इसका फल दिख रहा है, या इसका तना दिख रहा है, या इसकी जड़ दिख रही है, या इसके रूट्स दिख रहे हैं, या इसके शूट्स दिख रहे हैं, या इसकी स्टेम्स दिख रही हैं, कुछ दिख रहा है अलग अलग? नहीं दिख रहा है। तो थैलोफाइटा वैसी चीज होती है जिसमें आप अलग अलग चीजें नहीं ढूंढ सकते, सब एक ही जैसा है। तो उसको क्या कह दिया, जिसमें वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है ही नहीं, तो उसको हम बोल देते हैं थैलोफाइटा। तो थैलोफाइटा में क्या बोला जा रहा है, all the plants that lack well differentiated body structure belong to the sub group Thallophytae. मतलब एक ऐसा हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं जिसमें वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी स्ट्रक्चर नहीं है। दूसरा, thallophytes commonly include members with primitive and simple body design such as green algae, brown algae. ये जो हरे शैवाल होते हैं या आपके भूरे शैवाल होते हैं, इनको हम इसमें कैटेगरी में रखते हैं। Majority of them are aquatic, और ये मोस्टली जो होते हैं पानी में रहने वाले होते हैं। कॉमन एग्जाम्पल आर स्पाइरोगाया। स्पाइरोगाया के बारे में पूछा जाता है कि इसकी सेल वॉल किससे मिलकर बनी होती है, इसकी कोशिका भित्ति किससे मिलकर बनी होती है, तो याद रखेंगे सेलुलोज की बनी होती है। कारा की बात करें, यूलोथ्रिक्स की बात करें, ये सारी चीजें आपको पानी के ऊपर देखने मिलेंगी और ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, थैलोफाइटा के हैं। तो इसमें ही अगर हम बात करें, सभी पौधे जिनमें एक अच्छी तरह से विभेदित शरीर संरचना की कमी होती है वो उपसमूह क्या कहलाता है, थैलोफाइट से संबंधित होते हैं। दूसरा, थैलोफाइट में आमतौर पर हरे शैवाल, भूरे शैवाल जैसे आदिम और सरल शरीर के डिजाइन वाले सदस्य होते हैं और उनमें अधिकांश जलीय होते हैं, जल में रहने वाले होते हैं। चाहे स्पाइरोगायरा की बात करें, इसका याद रख लीजिएगा किसका बना होता है, सेलुलोज का, सी एच ओ मतलब सेलुलोज का मतलब ये हो गया। चरा, उलोथ्रिक्स, ये सारे इसके एग्जाम्पल हो गए। दूसरा जो ब्रांच है इसी में वो क्या आ जाती है, वो आती है ब्रायोफाइटा। अब ब्रायोफाइटा में क्या होता है कि यहां पर आप देख पा रहे हैं कि भाई इसके जो है डिफरेंशिएटेड स्ट्रक्चर है, मतलब ये इसका तना है, ये इसके पत्तियां हैं, इस तरीके से आपको दिख रहा है। लेकिन इसमें क्या नहीं होता, इसमें वस्कुलर सिस्टम प्रॉपर नहीं होता है, मतलब इसकी संवहन प्रणाली अच्छे से नहीं होती है, जिसके थ्रू ये खनिज को, भोजन को एक जगह से दूसरे जगह लेकर जाता है। तो बोला जाए ये थैलोफाइटा से थोड़ा सा डेवलप तो हुआ है, लेकिन ये पूरा डेवलप नहीं हुआ। इसमें कहीं आपको बीज आते हुए, फल आते हुए, फूल आते हुए इनमें नहीं मिलेगा। इनको ब्रायोफाइटा कहा जाता है। तो इनके ऊपर जो है वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी स्ट्रक्चर है, इनका जो पादप शरीर है वो अच्छे से विभाजित है, लेकिन क्या नहीं है, तो इनके अंदर संवहन प्रणाली नहीं है। तो देखा जाए तो bryophytes have a differentiated plant body like stems, leaf structure, but they lack a vascular system for the transportation of substance across the plant body. मतलब इनके अंदर जो वस्कुलर सिस्टम है that unable to transport the they don't have any very well defined vascular system. So they have lack of vascular system for the transportation of substance across the plant body. ये पहली चीज हो गई, मतलब इनके पास डिफरेंशिएटेड बॉडी होगा, स्टेम होगा, लीफ स्ट्रक्चर होगा, रूट्स होंगे, ये सारी चीजें होंगी, बट क्या नहीं होंगे, तो इनके अंदर जो सीड फॉर्मेशन है वो सारी चीजें नहीं होंगी। दूसरा, bryophytes are found in both land and aquatic habitats. तो ये लैंड पर भी हो सकते हैं, एक्वेटिक मतलब पानी में भी हो सकते हैं। Hence are known as amphibians, इसलिए इनको क्या उभयचर भी बोल दिया जाता है। एम्फीबियंस जो दोनों जगह रहते हैं, जैसे आपने फ्रॉग को देखा है, फ्रॉग पानी में भी रह सकता है, बाहर भी रह सकता है, तो वो एम्फीबियन हो गया। इसके अलावा ऑफ द plant kingdom, इसके अलावा मॉसेस जो होते हैं या मार्केंटी जो होता है, ये इनका ही सब ग्रुप होता है, इनके अंदर ये कैटेगरी आती है, मॉसेस वगैरह को कहते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो ब्रायोफाइट्स में एक विभेदित पौधे का शरीर होता है, जैसे तना, पत्ती की संरचना, लेकिन पौधे को पूरे शरीर में पदार्थों के परिवहन के लिए उनके पास संवहनी प्रणाली की कमी होती है, जो हम बार बार इसी की बात कर रहे हैं। दूसरा पॉइंट यही है कि ब्रायोफाइट्स भूमि पर भी रह सकते हैं और जलीय आवास दोनों में पाए जाते हैं, इसलिए उन्हें पादप साम्राज्य के उभयचर बोला जाता है। इसके अलावा मोसेस और मंचेंटिया इस उपसमूह के उदाहरण हैं। इसके बाद बढ़ते हैं तीसरे समूह की ओर, जिसको कौन सा कहा जाता है, टेरिडोफाइटा। अब टेरिडोफाइटा के पास शरीर भी है प्रॉपर, मतलब वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी है। इसके पास क्या है, इसके पास बताया जा रहा है कि भाई संवहन प्रणाली भी है, मतलब इसके पास वस्कुलर सिस्टम भी है, लेकिन ये क्या नहीं कर सकता, सीड फॉर्मेशन नहीं कर सकता है, मतलब ये बीज निर्माण नहीं कर सकता है। तो इसके पास बॉडी स्ट्रक्चर भी है, जिसके पास बॉडी स्ट्रक्चर नहीं वो थैलोफाइटा, जिसके पास बॉडी स्ट्रक्चर लेकिन वस्कुलर सिस्टम नहीं वो कौन, तो वो ब्रायोफाइटा। लेकिन इन दोनों चीज जिसके पास हो लेकिन सीड ना बना पाए वो कौन, टेरिडोफाइटा। तो ये दिख रहे हैं इनमें, इनमें पत्तियां तो बढ़िया से दिख रही हैं, तने भी दिख रहे हैं, तो ये पूरे प्रॉपर होते हैं, लेकिन क्या नहीं बना पाते, सीड्स नहीं बना पाते। तो इनको भी देख लेते हैं। Pteridophytes have well differentiated structure such as stem, root, leaves as well as a vascular system. Vascular system भी है। Ferns, horsetails, Marcella are some common example of pteridophytes. आपको ये पहाड़ी इलाकों में ऐसे कई पेड़ मिलेंगे जिनमें फल वगैरह नहीं होते, फूल वगैरह नहीं होते, लेकिन वो टेरिडोफाइट्स की कैटेगरी में आ जाते हैं, फर्न्स वगैरह इसी में होते हैं। टेरिडोफाइट्स में अच्छी तरह से विभेदित संरचनाएं होती हैं, जैसे तना, जड़, पत्तियां और साथ ही एक संवहन प्रणाली। इसमें फर्न, हॉर्सटेल, मर्सिलिया, टेरिडोफाइट्स कुछ सामान्य उदाहरण होते हैं जो कई जंगलों में मिलते हैं और माउंटेन फॉरेस्ट में भी बहुत मिलता है। अब जो है हम बढ़ते हैं किसकी तरफ, जो सीड्स बना सकते हैं। तो सीड्स बनाने वाले कुछ ऐसे होते हैं जिनको कहा जाता है जिम्नोस्पर्म्स, इनको हिंदी में कहा जाता है नग्न बीजी।
जिनके बीज तो होते हैं, जो सीड्स बना तो सकते हैं और उनके सीड्स हमें उन पौधों के ऊपर ही दिख जाते हैं। जैसे ये इनके अंदर जो है आपको छोटे-छोटे इनके अंदर बीज होते हैं जो आपको दिख जाएंगे। कई फूल भी आपने देखे होंगे, उनके फूल गिरने के कारण वहां आसपास और फूल उग जाते हैं। तो वो सारी कैटेगरी किसकी है? जिम्नोस्पर्म्स की है। मतलब जिनके सीड आपको पौधे पर ही नजर आने लगे, उन्हीं पर देखने मिल जाए तो उनको कह दिया जाता है जिम्नोस्पर्म्स या नग्नबीजी। तो इनको बोला जाता है gymnosperms are the plant that have well differentiated plant body. अब देखिए वेल डिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी तो होगी, वस्कुलर सिस्टम भी होगा और साथ साथ दे बियर सीड्स भी, तीनों ही चीज इनमें पाई जाएगी। इसके अलावा the term is derive from the Greek word. ये जिम्नोस्पर्म किससे बना है? तो एक शब्द है इसमें जिम्नो, जिसका मतलब नग्न, स्पर्मा मतलब सीड्स, बीज। The seeds of gymnosperms are naked which means they are not enclose within a fruits. मतलब इनके जो सीड्स हैं वो किसी भी फ्रूट्स के अंदर नहीं मिलेंगे, बाहरी तौर पर नजर आ जाएंगे। इसके अलावा the perennial evergreen woody trees belongs to this groups. चाहे पाइन्स की बात करें, देवदार की बात करें, रेडवुड की बात करें, ऐसे कई पौधे ऐसे हैं, ये भी आपको माउंटेनियस रीजन्स पे मिलेंगे। देवदार का पेड़ है, पाइन का पेड़ है, तो ये सारी चीज़ें आपको हिमालय में वैसे हर तरह की वनस्पतियां देखने मिलती हैं। हिमालय जो है वर्ल्ड का एक ऐसा रीजन है जिसके अलग-अलग लेवल्स पे आपको वर्ल्ड में जितने क्लाइमेट्स होते हैं उतनी तरह की वेजिटेशंस देखने मिल जाती हैं। तो हिमालय पर यह भी मिल सकता है। जिम्नोस्पर्म्स में पाइन्स वगैरह, देवदार, ये बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, ये पाए जाते हैं। इसके अलावा जिम्नोस्पर्म ऐसे पौधे होते हैं जिनमें एक अच्छी तरह से विभेदित पौधे का शरीर, संवहन प्रणाली और बीज धारण करते हैं। यह शब्द ग्रीक शब्दों से लिया गया है जिसमें जिम्नो का मतलब नग्न, शुक्राणु का मतलब बीज। जिम्नोस्पर्म के बीज नग्न होते हैं, जिसका अर्थ है कि वे एक फल के भीतर संलग्न नहीं होते, किसी फल के अंदर नहीं पाए जाएंगे। इसमें जो है बारहमासी सदाबहार लकड़ी के पेड़ इसी समूह के हैं, जैसे चीड़ का पेड़, देवदार का पेड़, लाल लकड़ी, रेडवुड जो होती है, इसके कुछ उदाहरण हैं। इसके बाद हमारी बात होगी एंजियोस्पर्म की। एंजियोस्पर्म का मतलब है आवर्त बीजी। आवर्त बीजी ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर फ्रूट्स होते हैं और उन फ्रूट्स के अंदर आपको सीड्स मिलते हैं। मतलब इनके अंदर बीज निर्माण तो होता है, लेकिन वो बीज निर्माण जो है किसी आवर्त के अंदर होता है। एंजियो मतलब किसी एक स्पीयर के। तो इनके अंदर फ्लावर्स का फॉर्मेशन होता है, फ्लावर्स से ही इनके अंदर फ्रूट्स बनते हैं और फ्रूट्स के अंदर आपको सीड्स मिलते हैं। तो ये इस तरह के जो है पौधे होते हैं। तो angiosperms are seed bearing plants with well differentiated plant body. ये क्या है? तो जिनके पास बीज निर्माण कर सकते हैं, वेल डिफरेंशिएटेड बॉडी होती है। साथ साथ ये ग्रीक वर्ड एनजीओ से मिलकर बने। एनजीओ मतलब covered, sperma mean seeds. Unlike gymnosperm, seeds of angiosperms are enclose inside the fruits. तो ये जिम्नोस्पर्म जैसे नहीं होते, इनके जो भी सीड्स होते हैं वो फ्रूट्स के अंदर मिलते हैं। इसके अलावा angiosperms are commonly known as flowering plants. ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके अंदर फूल आते हैं। Example includes the mango tree.
पोमोग्रेनेट प्लांट अनार का देखा होगा। And seed germinate from the embryonic leaves called cotyledons, और इनके अंदर जो है सीड जर्मिनेशन होता है, सीड्स का जर्मिनेशन होता है इसके अंदर, और उसके थ्रू नए प्लांट्स का फॉर्मेशन होता है। तो एंजियोस्पर्म भी अच्छी तरह से विभेदित पौधे के शरीर वाले बीज होते हैं। ये शब्द ग्रीक शब्दों से लिया गया है। एंजियो का मतलब कवर्ड मतलब आवर्त वाला, और स्पर्मा मतलब सीड्स मतलब उसका बीज। तो जिम्नोस्पर्म्स के विपरीत एंजियोस्पर्म के बीज फलों के अंदर संलग्न होते हैं। एंजियोस्पर्म को आमतौर पर फूल वाले पौधे के रूप में जाना जाता है। उदाहरण में आम का पेड़, अनार का पौधा आदि शामिल है। बीज बीजपत्र नामक भ्रूण के पत्तों से अंकुरित होते हैं। तो ये इस तरीके से फॉर्मेशन होता है जिनको आप एंजियोस्पर्म कहते हैं। अब इसके अंदर भी देखा जाता है आवर्त बीजी के अंदर कि भाई जो बीज है आपका वो क्या मोनोकॉट है। जैसे आम का बीज मैंने बताया तो एक सिंगल गुठली होती है, लेकिन अगर मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था किसका, जैसे आप मूंगफली खाते हैं तो मूंगफली के दो दाने हो जाते हैं, तो वो कैसा हो जाता है, डाइकॉट हो जाता है। तो उस पर भी बात कर लेते हैं। तो देखा जाए तो कुछ सीड्स ऐसे होते हैं जिनमें सिंगल कॉटिलेडॉन्स होता है, किसी में दो कॉटिलेडॉन्स होते हैं जिसको डाइकॉट कहा जाता है। एक बीजपत्री और दुई बीजपत्री के नाम से जाना जाता है। अगर हम एक बीजपत्री की बात करें और ये है दुई, तो इनमें देखा जाता है कि इनके अंदर लॉन्ग नैरो लीफ होती है, मतलब इनकी पत्तियां लंबी होती हैं और नैरो होती हैं। इनकी जो लीफ होती हैं वो काफ़ी पत्तेदार पौधे होते हैं डाइकॉट्स में, जिनमें दो बीज होते हैं। इसके अलावा इनके अंदर जो वस्कुलर सिस्टम होता है, संवहन प्रणाली होती है, इनकी संवहन प्रणाली अलग-अलग स्कैटर्ड होती है और इनकी जो होती है एक रिंग के अंदर होती है, इनमें अलग-अलग होती है। इसके अलावा floral parts are of multiple of three, जो मोनोकॉट्स होते हैं जिनसे एक ही बीज वाला होता है, उनकी पत्तियां तीन के समूह में होती है, मतलब ऐसे थ्री टाइप्स की लीव्स होती है, मल्टीपल्स ऑफ थ्री में होती है। लेकिन अगर फ्लोरल पार्ट्स की बात करें, मतलब जो उनके अंदर पौध, फूल आते हैं उनके अंदर तीन ऐसी जो है पार्ट्स निकलेंगे, लेकिन जो डाइकॉट्स होते हैं उनमें मल्टीपल होते हैं। इस तरह के इनके बीज होते हैं, इनमें से जो है फ्रूट्स निकलते हैं, फ्रूट्स निकलने के बाद उनमें से सीड्स निकलता है। तो मोनोकॉट्स की बात करें तो angiosperms are divided into two groups on the basis of number of cotyledons present in the seeds. तो the plants with seed having a single cotyledons are called moni monocotyledons और monocots. Plants with seeds having two cotyledons are called dicots. तो आवर्त बीजी को बीज में मौजूद बीज पत्रों की संख्या के आधार पर दो समूह में बांटा गया है। एक बीज पत्र वाले पौधे को एक बीज पत्री कहलाते हैं और दो बीज पत्रों वाले बीज वाले पौधों को दुई बीज पत्री कहा जाता है। तो ये भी आपने देखा है, तो इसके अंदर भी आप इनको डिवाइड कर सकते हैं। तो होप यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी। तो आज के कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं।
तो इन क्वेश्चंस में सबसे पहला क्वेश्चन है और इनके आंसर जरूर दीजिएगा। जो भी चीज़ें मैंने पढ़ाई हैं बहुत डिटेल में पढ़ाई हैं, बहुत आराम से पढ़ाई हैं कि ताकि आप लोगों को आसानी से समझ में आए। तो इनको जरूर से आंसर करिए, सबके सब आंसर करिए, भले गलत आंसर होगा उसको हम ठीक कर लेंगे। तो आंसर सभी करिए जितने लोग देख रहे हैं। अब plants belonging to which of the following groups would show least adaptation to marine water. निम्नलिखित में से किस समूह से संबंधित पौधा समुद्री जल के लिए सबसे कम अनुकूल दिखाएगा? टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स या ब्रायोफाइट्स। टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स, आवर्तबीजी या ब्रायोफाइट्स, इनमें से कौन सी ऐसी कैटेगरी है जो कम सबसे लीस्ट एडेप्टेशन है मराइन वाटर से, समुद्री जल में नहीं रह पाएगा? तो ये आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन है कि which of the following plants groups require both land and water to complete its life cycle. निम्नलिखित में से किस पादप समूह को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए भूमि और जल दोनों की आवश्यकता होती है? Tracheophyta, Pteridophyta, Thallophyta, Bryophyta. Tracheophyta, Pteridophyta, Thallophyta, Bryophyta. तो ये मैंने आज ही के लेक्चर में बताया हुआ है, तो इसका आंसर तो कर ही पा रहे होंगे आप। Plants having vascular tissues without seeds, बिना बीज वाले संवहनी उत्तक वाले पौधे कौन है? Angiosperms, pteridophytes, bryophyte, gymnosperms. Angiosperm, pteridophyte, bryophytes, gymnosperms, इनमें से आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है the plant group that possesses large ovules, larger gametes and larger tree. पादप समूह जिसमें सबसे बड़ा बीजांड, सबसे बड़ा युग्मक और सबसे बड़ा वृक्ष होता है वो कौन होते हैं? एंजियोस्पर्म, टेरिडोफाइट्स, ब्रायोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स। तो ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन जो है, इन क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने हैं। तो इतने सारे क्वेश्चंस हो गए हैं आपके, तो एक एक क्वेश्चंस के आंसर जितने भी मैंने आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं इनके आंसर्स जल्दी से आपको कमेंट सेक्शन में देने हैं। जो लोग बाद में देखेंगे उनको भी देने हैं, ऐसा नहीं है कि जो अभी देख रहे हैं उन्हीं के लिए है। तो सभी लोग इसके आंसर्स दीजिएगा। मैंने सारी चीज़ें पढ़ाई हुई हैं, तो ध्यान से सारे क्वेश्चंस को पढ़ना है, फिर कोशिश करनी है, है ना। तो इनका पूरा का पूरा जो मैं आपको रोजाना क्लास दे रहा हूँ, इसका प्रॉपर आपके पास क्वेश्चंस पूरा बैंक बनता जाना चाहिए, ताकि आपके लिए आखिरी में जब बायोलॉजी की चीज़ें निकालें तो आपको ये क्वेश्चंस बने। आपको देखा जाए तो भाई क्वेश्चंस अभी नहीं बन रहे हो तो कोई बात नहीं, पहले टॉपिक पढ़ लीजिए फिर बनाइए क्वेश्चंस। तो इनको अच्छे से देखिएगा। कोई भी डाउट्स होगा इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। ऊपर दिए गए टेलीग्राम लिंक पर इसकी पीडीएफ अपलोड हो जाएगी, वहां से पीडीएफ डाउनलोड हो जाए कर लीजिएगा। और क्वेश्चंस को अपने पास एक प्रॉपर फॉर्मेट में रखिए। पीडीएफ तो मैं अपलोड कर देता हूं, लेकिन मेरा पर्सनल सजेशन यही है कि इनके आप हैंड रिटन नोट्स बनाइए, खुद पढ़िए और खुद चीज़ें उस पर जो एक्सप्लोर करिए तो आपको ज़्यादा टाइम तक याद रहेंगी। तो होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। Thank you very much for watching this. Have a great day.